और साथ क्या है कैसे हो बस अल्ला का शुकर है यार ऐसी बॉड़ी बनानी में तीन महीने में मेरी शादी है मुझे ऐसी ऐस चाहिए बूड़ी चाहिए बॉड़ी बन जाएगी बताओ कितने नहीं लगेगा तीन महीने लगेंगे लेकिन थोड़ा खर्चा आएगा बेटा कु नहीं नहीं कोई मस्ला नहीं होगा वेटा टेंशन नहीं दो आजो और चीज़ बताता हूं मैं असलाम अलेकूं स्थाथ बस ऐसी वर्डी बनवा दो यार बन जाएगी कोई मस्ला नहीं स्थाथ इस एप्शन पे आया था मैं उन्होंने बुला कि नीक्षे चलेया वो ट्रे दो महीन है ना मालपा दो महीन है उस्ताद बीस केजी तो करवा दो कम यार सथ थोड़ा सा डाइट प्लान पर गाइड कर दें नमक चीनी चावल रोटी रोपना पड़ेगा ठीक है बाकी नॉर्मल आप फूट मेरे को सथ बचा गया हवा काऊं यह इतना तो करना पड़े है आप काम करना अथा था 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 यह जोड़ा मस्रूफ तब दरा टाइडर क्या होंगा जाओ वार्म अप करो अभी तीन सट लगाओ पुश अपके तीन सट के लगाओ अपर ट्रेश की राट पर आजाओ फॉरण सही है ना क्योंकि मुझे निकलना है में बाद टाइम नहीं है अतना जल्डी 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 अब इनका बीडियो बना रहे हैं और मेरे चैनल पर आएंगे तो आप लोगो और अच्छे-चे कॉंटेंट मिलेंगे तो स्टार्टिंग में जबनाने का मकसद यह था कि आपको इस तरह के जो ट्रेनर्स उन से मार्केट में बचना है क्योंकि इस तरह के ट्रेनर्स जों आ आप लोगो ने ट्रेनर को असेस करना है जब भी आप रहे हैं तो आप ने उन में क्या-क्या चीज़े देखनी हैं क्योंकि आजहर से कि आप बाद आप अगर पे कर रहे हैं तो आपको कम से कम यह जार एक अच्छा ट्रेनर है या नहीं है तो आप आप प्र चाशिव बदा तो अब उसकी कुछs फ्रोटोकोल जहांको स 중요ो होता है आप किसी जिम में तो पुच्छार है वह इन नहीं और है तो इसली यह चीज है फेसी काम क्या होता है from構 काम्या है कर आज यह तो कि ओसे रिस्क बता रहा होता है किसे मसला हो सकता है आप उस पर signature करते हैं, उसके लावा एक और चीज थी है, पार्कियो फॉर्म, ठीक है, वो भी आपने फिल करना होता है, अब उस फॉर्म का काम क्या है, वो बेसिकली डब्ली एचो से जो है अप्रूव हुआ हो फॉर्म होता है, इसके अंदर साथ different questions होते हैं, हम लोग वो लि और यहिए ट्रेशल को अपने, खाए ठीक है, अब आजाते हैं, और इम्पोर्टबर्ट बाट प्रेनर को कैसे असेस्स करेंगे, अब आप जड़ायों चाथे लोगा थार जाते हैं, तो आपने करना क्या है कि वह आपसे क्या-क्या सेज़ पूछ रह है, आपकी ट्रेनिनि क्योंफ पत्ता है है आपके बारे में धो ज़न रहा हुथा है आपके बारे में जान काम लिए काम करते months के फ्रॉग नहीं हमें इन्याτο सबस्क्राइब धी शॉक्त यह ढांने जहें सबस滅ने के लिए बेट वरक ओड़ कर सकते हैं उसी हिससे से प्रोग्राम मने भी थोड़ा सा आपको बताएंगे और इंशाला इस प्रोग्रामिंग के ऊपर भी एक बड़ी सी लंबी सी एक वीडियो हम लोग बनाएंगे ठीक है अब आगई चीज जो है फिटनेस टेस्टिंग अब जब आपकी कंसलिडेशन हो गई अब बेसिकली जो ट्रेनर है वापकी कंसलिडेशन करता है आपसे बाते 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 करता है अब आपकी फिटनेस असेस्मेंट करेगा कि आपके सकाबिल है कुछ फिटनेस टेस्ट होते है ठीक है फिटनेस टेस्ट बेसिकली डिफरेंट होते है आपकी इस्टेंग चेक हो एक आपकी इंडियरों से को रहती है, आपकी फ्लेक्सिबिलिटी है, सारी चीज़े, आपकी पॉस्टर अरसेस्मेंट, सब कुछ देखता है, ट्रेनर पहले, उसको देखके वह आपका वर्काउट डिजाइन करता है, तो यह सारी चीज़े करने के बाद, वह फिर आप आपसे, य इसके बाद, उसके बाद, लोग नेक्स चीज़े उपर चलेंगे, तो बताएंगे जरा कि गोल साइटिंग कैसे की जाती है, सबसे पहले तो जब भी आप आ रहे हैं, तो गोल साइटिंग आपकी रिलिस्टिक होनी चाहिए, जैसे हमने स्टार्टिंग में दिखा या कि वह पिक्चर दिखा रहा है आपको, तीन मेहने में जो बंदा पांच दस साल लगा के बॉड़ी बना रहा है, जो अब एक बंदा क्लाइन आपके कह रहा है कि मुझे तीन मेहने में ऐसी बॉड़ी बनानी है, और आपको ट्रेनर कह रहा है कि कोई मसलर ने बन जाएगी तो यह और आपने यह देखना है कि अगर आपको ट्रेनर यह बोल रहा है, इसमीन वो ट्रेनर नहीं है, ट्रेनर आपको बताएगा कि आपने किस तरह से अपनी चीज़ों को सेट करना है, आपने किस तरह से चीज़ों को लेके चलना है, आपने वो आपका प्रोग्राम बनाएगा, आपका exercise program बनेगा उसमें आपको starting से इतने heavy lift नहीं होगा, आप initial आपको लेकर चलेंगे, आपको उसमें time लगेगा, और time के सासे जैसे आप grow करेंगे, आपकी body develop होगी, आपका fat percentage करेंगे, जो भी आपका goal है, वो आपका achieve होगा, आपने, सबसे पहले तो short term goal रखने हैं, ठीक है, आपने PRs रखने हैं, कि आप weekly PRs hit करें, monthly PRs hit करें, इससे आप motivate रहे हैं, फिर long term goal के अंदर आपने जो भी fat loss है, जो भी muscle building goal है, उनको रखना है, इससे ही होगा, कि आप motivate भी रहेंगे, और आप अपनी जो fitness journey है, उसको लंबे time सब्सक्राइस ही हो गया, तो इस तरह की चीज़े नहीं है, सही है, आप आते हैं, access programming के अबर, access programming के अंदर यह होता है, कि जो भी आपको trainer है, वो program design करेगा, वो access आपका design करेगा, जो आपके लिए easy है, ऐसा नहीं है, अगर आप deadlift नहीं कर पा रहें, तो आपको starting से deadlift करना करेगा, वो आपको access करेगा, फिर आपको light range कम range मुझें से start करवाएगा, वो देखेगा कि आप किस तना से कर पा रहे हैं, फिर वो आपको आइसता आइसता आइसा आगे लेके जाएगा, first day में आपको squat, deadlift, or heavy leg press, यह नहीं करवाएगा, normally trainers यह कर रहे होते हैं, तो जो भी अच्छा certified trainer होगा, वो यह सारी चीज़ें देखके चलेगा, second आता है हमारा progressive, progressive old note, आते last में, हम progress track करने के बारे में, वो जो हम, I think, जो भी एक trainer होगा, जो आपको training कर रहा रहा होगा, वो आपकी progress जरूँ ट्रेक करेगा, monthly basis पे, यह तू months के basis पे, यह नहीं कि आप आते र अच्छा एक आला बन गया कि वेंग स्केयल ही सब कुछ है, और ऐसा नहीं है, प्रोग्रेस ट्रेक करने के और एक सारी तरीके है, आपके PR आपकी strength इंप्रूफ हो रही है, आपकी पुछ पूश अर एक मेर्फ ज़श पुछाप कर रहे हैं आपकी body composition पहतर हो रही है यह इसकी तरीके होते हैं और उनसे प्रोग्रेस ट्रैक की जाती है यह नहीं कि सिर्फ वेंग स्केल पर अगर आप कांटा इधर उधर जा रहा है तो से बड़ा मसला यह वेंग स्केल के आता है कि आपकर बॉड़ी रिकंपोजिशन हो रही है आपका फैट कम हो रहा है मसल्स बढ आपके पैसे बेजाओंगे आपके घल्फ की खराब होगी और टेनर अथा बनाएगी और एक और चीज जो मैंजिन करनी है कि कौन सा टेनर आपके लिए सही है वो टेनर सही है जो आपको हर चीज के लिए अप्रीशिट करे जो पॉजिटिव रहे आपको नेगरिव नहीं ब एर्द्वाइफिटनेस थैंकि इस्लाव मुष्ट